क्या एक और नया जबरदस्त धमाकेदार और शानदार सेशन। जी हाँ, हमने दो ग्लैंड endocrine System की ऑलरेडी पढ़ ली है। एक ग्लैंड हमने पढ़ी थी वहां पे थायराइड और दूसरी पढ़ी थी पैराथायराइड। आज हम तीसरी ग्लैंड को यहाँ पे लेके आए हैं। जैसे कि आपको पता है कि बीच में जो चार सेशन थे हमने सीएचओ ब्रिज कोर्स के लिए चलाए और आज उसके एग्जाम में सभी बच्चों ने बहुत जबरदस्त किया। पूरा पेपर जो है वो बहुत शानदार रहा और सभी बच्चों ने जबरदस्त तरीके से इस पेपर को जो है कंडक्ट किया और अपने आप को मजबूत तरीके से इस पेपर में अपनी पेशकश दी और उनका रिजल्ट भी बहुत शानदार रहने वाला है। तो सभी लोगों को जिनका पेपर अच्छा हुआ और जिन जिन बच्चों को ने जिन्होंने भी पेपर दिया और एक जबरदस्त वाला पेपर दिया उनको सभी को बहुत बहुत बधाई। और अब हम वापस अपने Endocrine System को कंटिन्यू करते हैं और अगली ग्लैंड का आज हम नंबर लेंगे यहाँ पे, जिसका नाम है पेनक्रियाज ग्लैंड। जैसा कि आपको पता है हमारी बॉडी की एक और इंपॉर्टेंट ग्लैंड है पेनक्रियाज, और पेनक्रियाज ग्लैंड जो होती है उस ग्लैंड के बहुत सारे काम है हमारी बॉडी में, बहुत जबरदस्त तरीके के काम करती है। एकमात्र ग्लैंड जो एब्डोमिनल कैविटी के अंदर पाई जाती है। हमारी बॉडी की हर एक ग्लैंड अलग अलग जगह पे होती है। तो एब्डोमिनल कैविटी में पाई जाने वाली ग्लैंड है, कहाँ है, क्या है, कैसी है, क्या काम होते हैं, सब कुछ आज हम डिटेल के साथ में पढ़ेंगे। और इसके अलावा हम बात करेंगे टाइप वन डायबिटीज के बारे में। तो शुरुआत करते हैं एक बेहतरीन सेशन की। गुड इवनिंग टू ऑल, सभी लोगों का स्वागत है। और आज के सेशन का सबसे पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन को ढंग से पढ़िएगा, चारों ऑप्शन को ढंग से पढ़िएगा और फिर अपना बेस्ट आंसर देने की कोशिश करिएगा। सवाल ने यहाँ पे क्या पूछा है, पेनक्रियाज क्या है? पेनक्रियाज क्या है? एक्सोक्राइन ग्लैंड है, एंडोक्राइन ग्लैंड है, दोनों है या इनमें से कोई नहीं? सभी लोग अपना बेस्ट जवाब लिखे। बहुत अच्छे चंद्र राजपूत, बहुत ही बढ़िया। तो आपको यहां पे बताना है पेनक्रियाज क्या है। पहला है एक्सोक्राइन, दूसरा एंडोक्राइन, तीसरा बोथ और चौथा इनमें से कोई नहीं। याद रखिएगा एक्सोक्राइन का मतलब होता है कि वो ग्लैंड जो अपने सिक्रीशन डक्ट के थ्रू, किसके थ्रू? डक्ट ग्लैंड कहते हैं उसको, और डक्ट के थ्रू अपने सिक्रीशंस टारगेट जगह पे पहुंचाते हैं। इनके सिक्रीशन कभी भी ब्लड में नहीं जाते हैं। किसमें नहीं जाते हैं? ब्लड में नहीं जाते हैं। और इनके सिक्रीशन जो होते हैं वो अलग अलग नाम देते हैं उसको। जैसे उसको सलाइवरी ग्लैंड सिक्रेट करती है तो सलाइवा कहते हैं, स्टोमक में बनता है तो एचसीएल है, लीवर में बनता है तो बाइल है, आंत में बनता है तो गैस्ट्रिक जूसेज है। अगला जो रहता है वो आपका है एंडोक्राइन ग्लैंड। वो ग्लैंड जो डक्ट लेस होती है, कैसी होती है? डक्ट लेस होती है। और ये वो ग्लैंड होती है जो अपने सिक्रीशंस डायरेक्टली डिफ्यूजन के प्रोसेस से ब्लड में डाल देती है और उनको हार्मोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं उनको? हार्मोन बोलते हैं। तो याद रखिएगा, हम जब इस पेनक्रियाज ग्लैंड की बात कर रहे हैं तो पेनक्रियाज ग्लैंड एक तो बनाती है पेनक्रियाटिक जूसेज, पेनक्रियाटिक जूसेज, और ये जो पेनक्रियाटिक जूसेज होते हैं ये डायरेक्टली आंत में डाल दिए जाते हैं डक्ट के थ्रू।
डक्ट के थ्रू आंत में जाते हैं, ब्लड में नहीं जाते हैं। तो ये एक्सोक्राइन काम तो इसका हो ही गया, और ये काम इस ग्लैंड का लगभग 99% होता है। कितना परसेंट? 99%। और दूसरा जो एंडोक्राइन काम है कि ये ग्लैंड हार्मोन भी बनाती है। क्या बनाती है? हार्मोन भी बनाती है। तीन तरीके के हार्मोन ये ग्लैंड बनाती है। एक हार्मोन को नाम देते हैं इंसुलिन, दूसरे हार्मोन को नाम देते हैं ग्लूकागोन, और तीसरे हार्मोन को नाम देते हैं सोमेटोस्टेटिन। ये तीन तरह के हार्मोन इस ग्लैंड के द्वारा बनते हैं और ये काम इसका एक प्रतिशत रहता है। 99% तो एक्सोक्राइन फंक्शन है, एक प्रतिशत इसका एंडोक्राइन फंक्शन है। तो ये एकमात्र हमारी बॉडी की ग्लैंड जो दोनों तरीके के काम करती है। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? सी बन जाएगा। इस ग्लैंड के अलावा एक और ग्लैंड है जिसका नाम है लीवर। हालांकि लीवर endocrine System में हम नहीं पढ़ते हैं, लेकिन लीवर भी एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों काम करती है। जब बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने के बाद में तो लीवर जो है वो बाइल बनाता है, और ये लीवर का एक्सोक्राइन जो सिक्रीशंस है और ये डक्ट के थ्रू खुलता है ड्यूडिनम के अंदर, ये बाइल लीवर ही बनाता है। और इस बाइल के अलावा दूसरा लीवर का काम क्या रहता है? दूसरा लीवर बच्चे के पैदा होने से पहले इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर बनाता है, और वो हार्मोन है। क्या बनाता है? Insulin like growth factor, IGF, insulin like growth factor one, और ये हार्मोन है। तो ये दोनों काम है लीवर के। तो लीवर भी दोनों तरह का ग्लैंड है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? सी बन जाएगा। अगला question, where is pancreas situated? ये जो एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन फंक्शन वाली ग्लैंड है ये कहां पे पाई जाती है? पहला लिखा हुआ है epigastric region of abdominal cavity, दूसरा लिखा हुआ है left hypochondriac region of abdominal cavity, तीसरा लिखा हुआ है पेल्विक कैविटी, और चौथा है both A and B. Situation पूछी है, सभी लोग अपना बेस्ट जवाब लिखिएगा, कहां पे पाई जाती है। बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज्यादा interesting. Where is pancreatic situated? Epigastric region, left hypochondriac region of abdominal cavity, pelvic cavity, both A and B. जवाब लिखिएगा, क्या आंसर होना चाहिए? सिचुएशन पूछी है हमने। बहुत अच्छे, बहुत ही बढ़िया। याद रखिएगा पेनक्रियाज जो होती है, पेनक्रियाज जो होती है, इसकी सिचुएशन जब हम देखते हैं तो ये आपका स्टोमक है और ये आपका ड्यूडिनम है, और ये जो पेनक्रियाज होती है ये पेनक्रियाज लीप के शेप की, कैसे शेप की? लीप के शेप की ग्लैंड होती है जो इस तरीके से यहां पे पाई जाती है। और ये जो एरिया रहता है, ये जो आपका एब्डोमेन है, स्टोमक है, स्टोमक का ये तो एपिगैस्ट्रिक एरिया है, ये जो एरिया है ये लेफ्ट साइड का हाइपोकॉन्ड्रिक वाला एरिया है। कौन सा एरिया? लेफ्ट साइड का हाइपोकॉन्ड्रिक वाला एरिया है जहां पे इसकी सिचुएशन रहती है। ये पेल्विक कैविटी में तो बिल्कुल नहीं होती है, तो सी तो यहाँ पे गलत हो गया। एक epigastric region of abdominal cavity, abdominal cavity के एपिगैस्ट्रिक रीजन में इसका सम पार्ट है यहाँ वाला, और बाकी वाला पार्ट का है लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन के अंदर। तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? D, both A and B. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर डी बनेगा, दोनों साइड है। This is the left hypochondriac, left hypochondriac, और वापस ये स्लाइड सा कहां चला जाता है? एपिगैस्ट्रिक रीजन के अंदर। तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। क्लियर हो गया, बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नॉर्मल लेंथ कितनी होती है पेनक्रियाज की? ये जो पेनक्रियाज है जिसकी सिचुएशन हमने देखी, इसको अगर अपन लंबाई में मेजर करें यहां से यहां तक, तो इसकी लेंथ कितनी रहेगी? 9 सेंटीमीटर, 11 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर और 19 सेंटीमीटर। ये जो पेनक्रियाज है, इस पेनक्रियाज की लेंथ यहां पे पूछी है। तीन पार्ट होते हैं, ये पार्ट इसका हेड वाला पार्ट है, ये बीच वाला पार्ट इसकी बॉडी कहलाती है, और इस पार्ट को पेनक्रियाज की टेल के नाम से जानते हैं। टोटल लंबाई यहाँ पे हमने पूछ ली है। जवाब लिखिएगा कितनी होती है और अपना बेस्ट आंसर लिखना है। तो याद रखें पेनक्रियाज होती है तो पेन पान पैन फाइव, पांच का वहां पे मंत्र निकलता है, तो पांच से याद रखें पंद्रह, पांच से क्या याद रखेंगे पंद्रह, ग्यारह नहीं होती है, कितनी होती है? पंद्रह सेंटीमीटर। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, the length of pancreas is 15 centimetre. अगला है pancreas in relation to, pancreas in relation to stomach. जब पेनक्रियाज का हम संबंध किससे बनाते हैं? स्टोमक से बनाते हैं और ड्यूडिनम से बनाते हैं, तो वो कहां होती है? स्टोमक और ड्यूडिनम के पोस्टीरियर, एंटीरियर, पोस्टीरियर और सुपीरियर, पोस्टीरियर टू स्टोमक और एंटीरियर टू ड्यूडिनम। जब हम स्टोमक और पेनक्रियाज का, स्टोमक और ड्यूडिनम, यह स्टोमक और यह ड्यूडिनम, और जब हम इसका संबंध बनाते हैं पेनक्रियाज से, यहां पे होती है पेनक्रियाज, तो जब हम इनका रिलेशन बनाते हैं तो पेनक्रियाज स्टोमक और ड्यूडिनम के कहां पे होती है, ये कौन सी जगह पे है, ये सवाल ने पूछा है। पीछे है, आगे है, पीछे और ऊपर है, और पीछे स्टोमक के और आगे ड्यूडिनम के है, कहां पे इसका सिचुएशन है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो सभी लोगों ने अलग अलग जवाब लिखे हैं, अपने अपने जवाब को हर कोई यहाँ पे देना है। एनवीएस सबकी क्लासें लगाएंगे, आप फोकस करो क्वेश्चन के ऊपर और अपने जवाब लिखो। कौन सी क्लास कब लगेगी ये सब आपको इन्फॉर्म कर करके लगाएंगे, और हमारी नजर में हर एक एग्जाम रहता है, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। उत्कर्ष नर्सिंग प्लेटफॉर्म आपको हर तरीके के एग्जाम की तैयारी करवाएगा। बस आपको जो पढ़ाया जा रहा है तन से मन से पढ़ो, उसको मन लगा के रोज पढ़ो और अपना बेस्ट जवाब देने की कोशिश करो, और मैक्सिमम लोगों तक इनको शेयर करो, पहुंचाओ, लोगों को बताओ इन चीज के बारे में, और अगरबत्ती करना तो बिल्कुल ना भूले। तो यहाँ पे हमने बता दिया है कहाँ होती है। तो देखो दिखने में ऐसा लगता है कि ये स्टोमक के नीचे है, ड्यूडिनम के आगे है, ऐसा नहीं है। पेनक्रियाज कभी भी सामने से दिखता नहीं है हमें, याद रखना ये दोनों के पीछे की तरफ होता है। कहाँ पीछे देखो, पीछे कहाँ देखो, पीछे, पीछे को क्या बोलते हैं, पोस्टीरियर। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है। It's always situated posterior to the stomach and duodenum. Stomach और ड्यूडिनम के कहाँ होता है, पीछे की तरफ ये पाई जाती है। ये करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा। अगला क्वेश्चन क्या है, पेनक्रियाज लाई बिटवीन। पेनक्रियाज किन किन के बीच में होता है, पेनक्रियाज किन किन के बीच में होता है। पहला लिखा हुआ है स्टोमक एंड ड्यूडिनम लूप, दूसरा लिखा हुआ है लीवर एंड स्टोमक, तीसरा क्या लिखा हुआ है, तीसरा लिखा हुआ है duodenal loop and splenic hilum, और चौथा है नन ऑफ the above. जवाब लिखिएगा भाई, सभी लोग अपना बेस्ट जवाब लिखे। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, पोस्टीरियर बिल्कुल सही था। इसका जवाब लिखे कि जब हम इसकी बात करते हैं, जब हम इसकी बात कर रहे हैं कि पेनक्रियाज लाइज बिटवीन कहां होती है, तो आपको बताना है कहां है, स्टोमक और ड्यूडिनम के लूप में, लीवर और स्टोमक में, duodenum loop and splenic hilum और नन ऑफ द अबव। जवाब लिखे। अब देखो सिंपल सा कंसेप्ट है कि ये आपका स्टोमक है और ये है ड्यूडिनम, ठीक है, और पेनक्रियाज कहां होता है, पेनक्रियाज यहां पे पाया जाता है, ठीक बात है, इतनी बात समझ में आ गई। अब स्टोमक और ड्यूडिनम, स्टोमक और ड्यूडिनम का लूप जो होता है, लूप ये है, तो पेनक्रियाज यहां नहीं होता है। तो लोग ए जवाब लिख रहे हैं वो तो गलत है। Pancreas is not situated here and this is not the this is loop of stomach and duodenum, तो यहां नहीं है। ये कहां है, ये तो यहां है। तो यहां एक तो होती है ड्यूडिनम, एक तो क्या होती है ड्यूडिनम, और दूसरा यहां पे होती है स्प्लीन, तिल्ली, और स्प्लीन का आइलम वाला एरिया होता है, तो आइलम और ड्यूडिनम, ये आपका स्प्लीन, ठीक बात है, और ये आपका ड्यूडिनम, और इनके बीच का जो ये लूप बन रहा है, ये जगह बन रही है, यहां पे पेनक्रियाज है। तो ड्यूडिनम की जो लूप है और स्प्लीनिक आइलम जो है वहां पे ये होता है। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ड्यूडिनम की जो लूप है और इलियम जो आपका स्प्लीनिक आइलम है वहां पे पेनक्रियाज की सिचुएशन होती है। क्लियर है। अगला है सिक्रेशन ऑफ पैनक्रियाटिक जूसेज। अब इसके दो काम है, एक तो हमने बोल दिया कि ये एक्सोक्राइन काम करती है, और इसका एक्सोक्राइन काम कौन सा है कि ये पैनक्रियाटिक जूसेज बनाती है, और ये काम हमने बोला इसका 99% है। तो इसको कौन स्टिमुलेट करता है, पेनक्रियाज को कौन संदेश देता है कि तुम्हें पैनक्रियाटिक जूसेज सिक्रीट, सिक्रीट करने हैं? जवाब लिखिएगा, सभी लोग अपना बेस्ट जवाब लिखे। अरे भाई सभी के कमेंट का आंसर देंगे, कमेंट तो करो, है कि नहीं है? आप तो पढ़ाई पे फोकस करो, हम सारे कमेंट के आंसर दे देंगे।
है कि नहीं है? तो यहां पे है गैस्ट्रिन, दूसरा है सिक्रेटिन, तीसरा है एंटेरोकाइनेज और चौथा है एंटेरोगैस्ट्रिन। कौन सा हार्मोन, कौन सा एंजाइम पेनक्रियाज के सिक्रीशन को कराने का काम करता है? सभी लोग अपना बेस्ट जवाब लिखे, अपना अपना जवाब लिखे। मैंने बोला, क्या बोला? अपना अपना जवाब लिखे। कुछ लोगों को मानना है कि ये सी करेक्ट आंसर है एंटेरोकाइनेज, जो कि गलत है, है ना। ये जो सी जवाब कह रहे हैं वो तो गलत है, एंटेरोकाइनेज तो बिल्कुल गलत है। एंटेरोकाइनेज कभी भी पैनक्रियाटिक जूसेज का सिक्रीशन नहीं कराता है, ठीक बात है। अगला लिखा हुआ है गैस्ट्रिन, सिक्रेटिन और एंटेरोगैस्ट्रोन, तो ये भी गलत है। और गैस्ट्रिन जो होता है वो सिक्रीशन नहीं कराता है, इट्स सिक्रेटिन। कौन सिक्रीशन से क्या बन गया? सिक्रेटिन, तो इट्स सिक्रेटिन। तो अगर आपको कोई पूछे कि which juices is the secretion of pancreatic juices is stimulated by secretin, who is responsible for the secretion of pancreatic juices? Secretin is responsible for the secretion of pancreatic juices. B is the correct one. A, C और डी तीनों ही गलत स्टेटमेंट है। समझ आया? समझ आया, बहुत बढ़िया। एंटेरोकाइनेज इंटेस्टाइन के लिए है दोस्त, एंटेरोकाइनेज नहीं होगा। हाँ बी लिखे हैं, सी गलत है। हाँ B is the correct one, secretin, बहुत बढ़िया, सिक्रेटिन और cholecystokinin. Which of the following is the common passage for the bile and pancreatic juices? Bile और pancreatic juices का कॉमन पासेज कौन सा है? Duct of Oddi, ampulla, stomach, duct of Wirsung. दोनों का कॉमन पासेज। लीवर से आएगा बाइल, लीवर से क्या आएगा? बाइल, और दूसरा आपका क्या आएगा? दूसरा इधर से आएगा आपका पैनक्रियाटिक जूसेज। जब ये दोनों मिल जाते हैं, कौन सी जगह पे मिलते हैं और इनका मिलन कहां होता है? मिलन पूछा है हमने, मिलन पूछा है। अरे इसको डक्ट ऑफ ओडाई नहीं कहते हैं, इसको डक्ट ऑफ ओडाई नहीं कहते हैं, हिपेटोपैनक्रियाटिक एम्पुला कहते हैं, स्पिंक्टर ऑफ ओडाई कहते हैं। अब आपको ये ओडाई वर्ड दिख रहा है सिर्फ, डक्ट ऑफ ओडाई थोड़ी बोला उसको, थोड़ा तो समझो। हमने मिलन कराया और उस जगह को बोलते हैं हिपेटोपैनक्रियाटिक एम्पुला। क्या बोलते हैं? एम्पुला। तो ये जगह एम्पुला है, कौन सी जगह है? एम्पुला है। आपको पूछा है कॉमन पासेज, तो एम्पुला इन दोनों का कॉमन पासेज है। स्टोमक या डक्ट ऑफ वर्संग नहीं है, और डक्ट ऑफ ओडाई नहीं होता है, वो हिपेटोपैनक्रियाटिक एम्पुला होता है, स्पिंक्टर ऑफ ओडाई होता है। अगला है the pancreatic juices which aids digestion and secreted into. Pancreatic juices जो होते हैं वो डाइजेशन में मदद करते हैं, वो कहां पे सिक्रीट होते हैं? मतलब पैनक्रियाज तो जूसेज को बनाती है, बना के जूसेज आगे जाते हैं, तो इनका सिक्रीशन कहां होता है? सभी लोग अपना बेस्ट जवाब लिखिएगा। बिल्कुल बहुत अच्छे। देखो दिमाग हर एक क्वेश्चन पे लगाना है, पेनक्रियाज की नॉर्मल एनाटॉमी की बात कर रहे हैं हम, क्या काम करता है ये हम बात कर रहे हैं। बिल्कुल हिपेटोपेनक्रियाटिक एम्पुला। जवाब लिखे, जवाब लिखे, सबसे इंपॉर्टेंट ग्लैंड है, कितनी बार पढ़ा है, सवाल गलत हो रहे हैं, इसका मतलब है कुछ नया सीखने की जरूरत है, और आप कुछ नया सीख रहे हैं तो आप बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे है, और उनके गलत होने की संभावनाएं बढ़ जाती है जिन्होंने अगरबत्ती नहीं की। इस सवाल का जवाब अगरबत्ती लगा के देखे, गारंटी है सही होगा। और यहां पे देखिएगा लीवर, ड्यूडिनम, स्टोमक और इलियम, चार ऑप्शन हमने लिखे। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ड्यूडिनम। सर क्या आंसर रहेगा? ड्यूडिनम, क्योंकि सारे सिक्रीशन हिपेटोपेनक्रियाटिक एम्पुला से ड्यूडिनम में आते हैं, उधर से बाइल ड्यूडिनम में आता है, खाना ड्यूडिनम आएगा और वहां पे खाने का मेटाबॉलिज्म होगा, और इन्हीं की वजह से होगा, जूसेज की वजह से होगा, बाइल की वजह से फैट होगा। क्लियर है? बहुत बढ़िया। तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। Lies near the hilum of the spleen and upper pole of the left kidney. बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, जवाब बड़ा जबरदस्त है, सोच समझ के, क्या सोच समझ के जवाब लिखिएगा, सही होने की पूरी संभावना। अरे लगा दे आग पानी में जवानी उसे कहते हैं, और जो सीनलेस सिलेक्शन कहानी उसे कहते हैं। अपनी अपनी कहानी लिखो, क्या अपनी अपनी कहानी लिखो अपने हाथों से। यहां पे आपको बताना है लाइज नियर हाइलम, स्प्लीन और upper pole of left kidney. बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। तो हाइलम ऑफ स्प्लीन के पास में कौन होगा? आसान है कि भाई ये आपका स्टोमक है और स्टोमक के बाद में ये था आपका ड्यूडिनम, और मैंने बोला यहां जो पेनक्रियाज होती है ये पेनक्रियाज जाके यहां पे खत्म होता है। ये एरिया तो हेड है, पेनक्रियाज का हेड है, ये एरिया इसका बॉडी है, और ये है टेल, और यहीं पे आपका स्प्लीन का हाइलम था। तो जो एरिया वहां पाया जाता है उसको टेल कहेंगे। क्या टेल कहेंगे? हेड और बॉडी वो नहीं होगी और हाइलम तो बिल्कुल नहीं होगा। तो स्प्लीन इन हाइलम के पास में पेनक्रियाज की क्या पाई जाती है? टेल। और मैंने बोला अगरबत्ती लगाते ही फर्क पड़ेगा, आप देख सकते हो अपना आंसर, और ये सही हो गया। समझ रहे हो बात को? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। एंडोक्राइन फंक्शन ऑफ पेनक्रियाज। अरे पेनक्रियाज का एंडोक्राइन फंक्शन पूछा है, दोनों तरह की ग्लैंड है, एक्सोक्राइन काम भी करती है, एंडोक्राइन काम भी करती है। अब हमने बोला इसका जो एंडोक्राइन काम है वो काम क्या है? एंडोक्राइन काम है कि ये पेनक्रियाज जो होती है वो कुछ ना कुछ हार्मोन बनाती है। क्या बनाती है? हार्मोन बनाती है। कौन सा? Production of insulin, production and digestion of pancreatic juices, production of glucagon और none of the above. Endocrine function पूछा है मेरे दोस्त, क्या आंसर होना चाहिए? क्या आंसर होना चाहिए? हमने एंडोक्राइन फंक्शन पूछा है।
बी जवाब लिख रहे हैं, बी जवाब लिख रहे हैं। अरे बी जवाब में लिखा हुआ है डाइजेस्टिव पैनक्रियाटिक जूसेज, ये पेनक्रियाज का एक्सोक्राइन फंक्शन है। ये कौन सा फंक्शन है? एक्सोक्राइन फंक्शन है। हम एक्सोक्राइन नहीं पूछ रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं? इसको देखो तो जरा, ये एंडोक्राइन लिखा हुआ है और सर हमें तो एंडोक्राइन दिख ही नहीं रहा है, हमें तो एक्सोक्राइन दिख रहा है। अरे क्यों दिख रहा है ऐसा? ऐसा उल्टा क्यों दिख रहा है, सीधा क्यों नहीं दिखता है, हैं? उल्टा क्यों दिख रहा है, सीधा क्यों नहीं दिख रहा है? अरे नन कैसे होगा भाई? प्रोडक्शन ऑफ ग्लूकागोन कब करता है? सी कैसे होगा? थोड़ा तो दिमाग लगाओ। एंडोक्राइन फंक्शन क्या है कि पेनक्रियाज इंसुलिन का प्रोडक्शन करती है। अरे पेनक्रियाज इंसुलिन बनाती है, अरे इंसुलिन वो हार्मोन जो बहुत जरूरी है बॉडी में ग्लूकोज के लेवल को कम करने के लिए, और उसी को तो बीमारी पढ़ते हैं जब पेनक्रियाज को पढ़ते हैं। ये पेनक्रियाज एक हार्मोन बनाती है और उसका नाम है इंसुलिन। क्या नाम है इसका? इंसुलिन। और ये इंसुलिन ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को कम करता है, ग्लूकोज को रेगुलेट करने का काम करता है। इस हार्मोन को बनाने का श्रेय किसको जाता है? पेनक्रियाज को। कौन सा पार्ट है पेनक्रियाज का जो प्रोड्यूस करेगा और सिक्रेट करेगा इंसुलिन को? हमारी पेनक्रियाज इंसुलिन बनाती है, तो पेनक्रियाज का वो कौन सा पार्ट है जो इंसुलिन को प्रोड्यूस करेगा और इंसुलिन को, अरे पेनक्रियाज ग्लूकागोन थोड़ी बनाता है, सी कैसे होगा? वाई सी? यहां पे क्या लिखा हुआ है सी में कि प्रोडक्शन ऑफ ग्लूकागोन। ग्लूकागोन क्या है? ग्लूकागोन क्या है? एक हार्मोन है जो पेनक्रियाज बनाता है। लेकिन याद रखें कि हम एंडोक्राइन फंक्शन की बात कर रहे हैं और इस एंडोक्राइन फंक्शन में इंपॉर्टेंट हार्मोन इंसुलिन है, और आपको चार में से एक ऑप्शन चूज करना है कि भाई एंडोक्राइन फंक्शन क्या है पेनक्रियाज का, तो इंसुलिन बनाता है, ग्लूकागोन बनाता है, लेकिन ग्लूकागोन जो है वो सेकंड इंपॉर्टेंट हार्मोन है। अगर आपको चार में से कोई एक ऑप्शन चूज करने का बोले, मतलब सवाल एग्जाम आ गया, आपको कोई एक चूज करना है, तो एक कौन सा होगा? मतलब इन दोनों में से आपको एक करना है। भाई ये तो बिल्कुल नहीं हुआ। अब इंसुलिन करूं सर या ग्लूकागोन? मैंने कहना है दोनों ही ये प्रोड्यूस करता है, लेकिन हम जिस ग्लैंड को पढ़ रहे हैं, जिसकी ज्यादातर बीमारी पढ़ते हैं, जिस हार्मोन की इंपॉर्टेंस या मुख्य है जो इस ग्लैंड का, वो कौन है? इंसुलिन। तो इंसुलिन प्रायोरिटी पे रहेगा और मेन एंडोक्राइन फंक्शन इंसुलिन को बनाना है, ग्लूकागोन भी बनाता है। लेकिन कभी आपने ये सुना कि ग्लूकागोन ज्यादा हो गया तो बीमारी हो गई, ग्लूकागोन कम हो गया तो बीमारी हो गई? अरे सर नहीं सुना, तो फिर glucagon is not the priority. Why glucagon is priority? अगर आप दोनों में से सी कह रहे हो कि नहीं सी होगा सर, ए नहीं होगा, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि सी नहीं होगा, ए होगा। समझ गए मेरी बात को? दोनों नहीं होंगे भाई। Most common insulin, that's good, very good, बहुत बढ़िया। तो आपको यह ध्यान रखना है कि ये इंसुलिन को प्रायोरिटी देते हैं। देखो एग्जाम में कई बार आप धर्म संकट में जाते हैं, ये एक तरीके का धर्म संकट था, और अगर आप इसको समझ गए कि भाई धर्म संकट से कैसे निकले, तो आप आराम से चीजों को क्लैरिफाई कर देंगे। समझ गए? आसान है, याद रह जाएगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, कौन से पार्ट से सिक्रेट होता है इंसुलिन? ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस होता है किडनी में। दूसरा क्या लिखा हुआ है? बोमन कैप्सूल, बोमन कैप्सूल होता है किडनी में। अगला है island of Langerhans, exactly island of Langerhans ये जगह है, लैंगरहैंस द्वीपिकाएं कहते हैं इसको, पेनक्रियाज में होती है और ये सिक्रेट करती है पेनक्रियाज के hormone, island of Langerhans, exactly. Alpha cell are found in of the island of, while beta cell are usually found in the island of, कहां कहां होती है? देखो पेनक्रियाज में दो तरह की सेल का हमने जिक्र कर दिया। एक सेल का नाम है अल्फा सेल, कौन सी सेल? अल्फा। दूसरी सेल का नाम है बीटा सेल। दो सेल होगी, तो एक अल्फा है और दूसरी बीटा है। ये जो अल्फा सेल है ये बनाती है ग्लूकागोन। क्या बनाती है? ये अभी वाला ग्लूकागोन जो अभी हम बात कर रहे थे, है ना। और ये बीटा सेल बनाती है इंसुलिन। क्या बनाती है? इंसुलिन। एक होता है ग्लूकागोन और एक होता है इंसुलिन। जो प्रधान हार्मोन है, जो चौधरी हार्मोन है, वो इंसुलिन है। ये आपको ध्यान रखना है। अब आपको ये बताना है कि ये कहां पाई जाती है। Periphery, centre, centre, periphery, equal in both region, periphery, periphery, equal in both region. Alpha cell are found in of the pancreas and beta cell are found in the of the pancreas. जगह क्या है, साइट बता दीजिएगा। Let's see कितने लोग सही जवाब दे पाते हैं। और सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है और जवाब भी मजेदार होने वाला है। तो सभी लोग अपना अपना कंसेप्ट लगाएं कि साहब जो पेनक्रियाज है उसमें अल्फा सेल कहां पे पाई जाती है, पेरिफेरी में, सेंटर में या इक्वल या पेरिफेरी में। दूसरा यहां पे क्या लिखा है कि आपका जो बीटा सेल है वो कहां पाई जाती है, पेरिफेरी में, सेंटर में, पेरिफेरी में, इक्वल या इक्वल इन बोथ रीजन या periphery. Where is both are situated. Let's see कितने लोग सही जवाब दे पाते हैं। सो कंफ्यूजिंग, आ, यही तो मजे वाली बात है। जिस सवाल में कंफ्यूजन है इसका मतलब वहां सॉल्यूशन भी है, और कंफ्यूजन का सॉल्यूशन जब मिल जाता है तो जिंदगी संवर जाती है। और रोज हम यही कोशिश करते हैं जिंदगी को संवारने की, जरूर एक दिन नहीं लेकिन एक दिन सही जरूर संवरेगी। तो देखिएगा जो पेनक्रियाज है उसमें जो अल्फा सेल है वो तो हमेशा पाई जाती है पेरिफेरी में, और जो बीटा सेल होती है वो हमेशा होती है सेंटर में। अल्फा सेल होती है पेरिफेरी में और बीटा सेल होती है सेंटर में। तो पेरिफेरी एंड सेंटर कहां लिखा हुआ है? ऑप्शन ए में, periphery and centre. Alpha cell in periphery and beta cell in centre. Alpha cell centre में नहीं होती है और इक्वल नहीं होती है, और अल्फा सेल पेरिफेरी में होती है पर बीटा सेल इक्वल नहीं होती है। तो अल्फा सेल है पेरिफेरी में और बीटा सेल कहां होती है? सेंटर में। तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? ए। बी, सी और डी तीनों ही क्या है? गलत स्टेटमेंट है।
Which cell produce insulin? Insulin कौन सी सेल प्रोड्यूस करती है? इंसुलिन प्रोड्यूस करने वाली सेल कौन सी है? अल्फा, बीटा, डेल्टा या एफ सेल। चार ऑप्शन हमने यहां पे लिख दिए। इंसुलिन कौन सी सेल प्रोड्यूस करेगी? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, सभी लोग जवाब लिखें और बेस्ट आंसर लिखें। देखो आपके कमेंट ही आपकी नॉलेज को बढ़ाएंगे। कमेंट चाहे गलत हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन कमेंट जरूर करेगा। ये बात आपके अंदर होनी चाहिए, तभी मैं सीखेगा। क्या? तभी मैं सीखेगा। तो अल्फा सेल यहां पे नहीं रहेगा, अल्फा सेल ग्लूकागोन बनाती है। इंसुलिन बनाने वाली सेल कौन सी है? बीटा सेल। डेल्टा सेल नहीं है, एफ सेल नहीं है। डेल्टा सेल बनाती है सोमेटोस्टेटिन, सोमेटोस्टेटिन। और ये जो अल्फा सेल है ये क्या बनाती है? ग्लूकागोन, ग्लूकागोन। हमें इंसुलिन का पूछा है, ये बीटा सेल का कार्य है। कौन सी congenital pancreatic anomaly can cause diabetes in late stage? Late stage में डायबिटीज करने वाली पेनक्रियाटिक एनोमली कौन सी है? Fibrocystic disease, annular pancreas, cystic fibrosis या कंजेनाइटल सिस्ट। चार बातें हमने यहां पे लिख दी और आपको यह बताना है कि कौन सी congenital pancreatic anomaly can cause diabetes in late stage. Late stage में डायबिटीज करने वाली पेनक्रियाटिक एनोमली कौन सी है, जो आप लिखिएगा, और वो कंजेनाइटल होनी चाहिए। वो क्या होनी चाहिए? कंजेनाइटल होनी चाहिए। बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। देखो मैक्सिमम लोगों को अब क्या लगेगा कि अरे सर ये तो सिस्टिक फाइब्रोसिस है। तो मेरे दोस्त सिस्टिक फाइब्रोसिस लेट स्टेज में नहीं होता है, ये अर्ली स्टेज में है और इसमें जरूरी नहीं है कि डायबिटीज हो, इसलिए ये तो गलत है। सिस्टिक फाइब्रोसिस जरूर कंजेनाइटल होती है, लेकिन ये लेट स्टेज में पेनक्रियाज नहीं करती है। ये बच्चा भी ज्यादा सर्वाइव नहीं करता है, ये खुद ही अर्ली स्टेज में बच्चे की मृत्यु हो जाती है। तो this is not cystic fibrosis, this is not congenital cyst and this is not annular pancreas. Fibrocystic pancreas, fibrocystic pancreas होने के और भी बहुत सारे रीजन है। सिस्टिक फाइब्रोसिस में भी पेनक्रियाज फाइब्रोस्ड हो जाता है, और भी बाकी बीमारियों में पेनक्रियाज का फाइब्रोसिस होता है। और जब पेनक्रियाज फाइब्रोस्ड हो जाएगा तो फाइब्रोस का मतलब है वो पेनक्रियाज की सेल जो हार्ड हो चुकी है, टफ हो चुकी है और जो ढंग से काम नहीं कर सकती है, उसको फाइब्रोसिस्टिक पेनक्रियाज कहते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? ए बन जाएगा। बी, सी और डी तीनों ही गलत स्टेटमेंट है। Anatomy and physiology of pancreas, बहुत ही शानदार। The risk factor for type one diabetes, याद रखिएगा पेनक्रियाज की पहली बीमारी आ गई यहाँ पे। अभी तक हमने नॉर्मल एनाटॉमिकल क्वेश्चन डिस्कस किए, अब पहली बीमारी है टाइप वन डायबिटीज, इसको DM1 कहते हैं। उसके रिस्क फैक्टर यहाँ पे आपको पूछ लिए। याद रखिएगा टाइप वन डायबिटीज होती है, इसको इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस कहते हैं।
और इसमें इंसुलिन का लेवल जो होता है, इंसुलिन ब्लड में जीरो होता है, और when there is zero insulin the need of insulin from externally, बाहर से इंसुलिन का जरूरत पड़ेगा क्योंकि ब्लड में इंसुलिन कैसा है, जीरो। तो यहां पे पूछा है कि टाइप वन डायबिटीज के होने के कारण है एक को छोड़ के। टाइप वन डायबिटीज कैसे होती है एक को छोड़ के? पहला लिखा हुआ है डाइट, दूसरा है जेनेटिक, तीसरा है ऑटो इम्यून और चौथा है एनवायरमेंट। अब कई लोगों ने बी जवाब लिखा है, उन्होंने अभी तक यह भी नहीं देखा कि सवाल में एक्सेप्ट लिखा हुआ है। तो मेरे दोस्त पहले सवाल को पूरा पढ़े फिर ऑप्शन को पढ़ के जवाब लिखे। इतना काहे का जल्दी है, हमें कहीं नहीं जाना है। तो सवाल तो ढंग से पढ़े, ऑप्शन को पढ़े और फिर अपने मन से, अपने तन से, दिमाग से सोच के फिर आंसर पुट करें। आंसर भी सही होगा और आंसर ऑप्शन देने का मजा भी आएगा। अब देखो, जेनेटिक और ऑटो इम्यून तो बीटा सेल का डिस्ट्रक्शन करते हैं और ये मोस्ट कॉमन रीजन है जिनकी वजह से टाइप वन डायबिटीज होती है। जेनेटिक और ऑटो इम्यून तो मोस्ट कॉमन रीजन है जिनसे टाइप वन डायबिटीज होती है और इनमें कोई भी, इनमें कोई भी बीटा सेल जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाती है और देर इज जीरो इंसुलिन। तो ये तो मोस्ट कॉमन कारण है। अब बात आई डाइट और एनवायरमेंटल की, तो याद रखिएगा एनवायरमेंटल फैक्टर्स जो होते हैं जैसे वायरस, वायरल इंफेक्शन होते हैं जो एनवायरमेंट है या ऐसे कोई फैक्टर, वो भी जाके बीटा सेल के डिस्ट्रक्शन का कारण बनते हैं। तो environmental factor also can destruct the beta cell और जिसमें जीरो इंसुलिन हो सकता है। पर डाइट से कभी भी याद रखिएगा, डायबिटीज होने के बाद में डाइट का महत्व है। डाइट से कभी भी टाइप वन डायबिटीज नहीं होती है कि भैया इसने बहुत ज्यादा गुलाब जामुन खा लिए तो डायबिटीज। अरे डायबिटीज होने के बाद में मीठा नहीं खाना है, पर मीठा खाने से डायबिटीज थोड़ी होती है, बहुत कॉमन सेंस बात है। तो रिस्क फैक्टर डाइट कैसे हो सकता है? कभी ऐसा सुना है कि खाना से डायबिटीज हो जाएगी? खाने से डायबिटीज नहीं होती है। अगर आप गुलाब जामुन खाते हो तो उसे डायबिटीज नहीं हुआ है, डायबिटीज होने के बाद में गुलाब जामुन खाना मना है। समझ आ रहे बात को? तो डाइट कैसे होगा, इतना तो कम से कम कॉमन सेंस लगाओ, बाकी सारे फैक्टर तो बनेंगे, लेकिन diet is not the risk factor of type one diabetes, not the risk factor of type two diabetes. बहुत कॉमन सेंस है, समझ में आ गया? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। डाइट का बहुत बड़ा रोल होता है। अरे बहुत बड़ा, इतना बड़ा होगा, लेकिन वो बाद में होगा जब बीमारी हो जाएगी, पहले कोई बड़ा रोल नहीं है। समझ रहे हो मेरी बात को? अगला क्वेश्चन देखिएगा। हाँ बहुत बढ़िया। एनवायरमेंट से कैसे होगा डायबिटीज? बहुत कुछ होता है एनवायरमेंट से। कई ऐसे देशेज है, कई ऐसे देश है, जैसे अभी हिंदुस्तान में तो बहुत स्पीड से बढ़ रही है, तो पर्टिकुलर एरिया का फर्क पड़ता है। एनवायरमेंटल फैक्टर जो बीटा सेल के डिस्ट्रक्शन का कारण बनते हैं, दुनिया भर के फैक्टर है, वायरल इंफेक्शन हो गया, बहुत सारे कारण है, तो ये इससे होता है। अरे टाइप टू को एक्सप्लेन करेंगे फैजान अहमद, अभी टाइप वन को पढ़ लें आज, फिर टाइप टू को पढ़ेंगे कल, सब पढ़ाएंगे ना, अभी तो शुरुआत है। अरे अभी तो सफर की शुरुआत की है, अंजाम अभी बाकी है।
अभी सफर की शुरुआत की है, अंजाम अभी बाकी है। ना हारूंगा हिम्मत, मैंने किसी और से नहीं खुद से वादा किया है, और हम चलेंगे और जबरदस्त चलेंगे और कारवां हमारे पीछे होगा और हम मंजिल की प्राप्ति करेंगे। तो चिंता काहे को करते हो, सवाल का जवाब दे दो। कौन सा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है टाइप वन डायबिटीज का? टाइप वन डायबिटीज का कैरेक्टरिस्टिक फीचर, मिक्स मत करो चीजों को। अगर आप चीजों को मिक्स करोगे तो समझ में नहीं आएगा। सेपरेट कर करके पढ़ो, स्मार्टली पढ़ो, स्मार्ट बनो। बहुत बढ़िया। तो यहां पे आपको क्या लिखा हुआ है, यहां पे आपको लिखा हुआ है कौन सा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है टाइप वन डायबिटीज का। पहला, type one diabetes is caused by absolute deficiency of insulin. दूसरा लिखा हुआ है type one diabetes is associated with the autoimmune destruction of beta cell. तीसरा है patient with patient with type one diabetes present with diabetic ketoacidosis. क्या कोई बात गलत लग रही है? नहीं लग रही है। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? डी रहेगा सर। यहां पे ऑल ऑफ द अबव. क्या रहेगा? All of the above. D यहां पे करेक्ट आंसर है। ए, बी और सी तीनों ही गलत है। क्या तीनों ही गलत है? अगला question, nurse should recognise which symptom as a cardinal sign of diabetes. Diabetes का कार्डिनल साइन, देखो कार्डिनल साइन का मतलब है ये साइन इसी बीमारी में देखने को मिलता है। तो डायबिटीज का कार्डिनल साइन पूछा है। टाइप वन डायबिटीज अगर किसी को हो गई है, कार्डिनल साइन क्या रहेगा? जवाब जो है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। पहला ऑप्शन है नोजिया, दूसरा है सीजर, तीसरा है हाइपर एक्टिविटी और चौथा है फ्रीक्वेंट यूरिनेशन। टाइप वन डायबिटीज का कार्डिनल सिम्टम देखिएगा, डायबिटीज के कार्डिनल सिम्टम होते हैं थ्री पीज साइन। क्या होता है? Three P's sign. इस थ्री पी में पहला साइन होता है पॉलीयूरिया, और पॉलीयूरिया का मतलब होता है फ्रीक्वेंट यूरिनेशन। पहला साइन है पॉलीयूरिया, दूसरा साइन पॉलीडिप्सिया, पॉलीडिप्सिया, और तीसरा साइन क्या होता है? पॉलीफेजिया, पॉलीफेजिया। अरे सर पॉलीयूरिया क्यों होता है? तो याद रखिएगा जब डायबिटीज होती है तो इंसुलिन की कमी होती है। इंसुलिन की जब कमी होगी, इंसुलिन की कमी होगी तो बॉडी में हाइपरग्लाइसीमिया होगा, और ग्लूकोज का लेवल जब बॉडी में ज्यादा होगा तो ये ग्लूकोज, ज्यादा ग्लूकोज क्या कराता है? इंक्रीज कराता है यूरिनेशन। ज्यादा ग्लूकोज जो है वो यूरिनेशन को बढ़ाता है, किडनी के काम को बढ़ाता है, पेशाब ज्यादा बनवाता है। जब पेशाब ज्यादा बनेगा, पेशाब ज्यादा निकलेगा तो मरीज बार बार, मरीज बार बार क्या करेगा? पेशाब करेगा। रात को भी पेशाब के लिए दस बार उठ जाता है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन है। उसकी वजह से उसकी बॉडी में पानी का कमी होने लगेगा। अब जब पानी का कमी होता है तो हम क्या करते हैं? बोलो बोलो बोलो, क्या करते हैं? पानी पीते हैं सर, या क्या पूछना है? तो पानी पिला दो। पॉलीडिप्सिया होता है, बार बार पिएगा। अगर बार बार आउटपुट होगा तो बार बार इनपुट होगा, और इनपुट होने के बाद में क्या होता है? बॉडी की सेल को ग्लूकोज नहीं जा रहा है, इसीलिए तो ब्लड में पड़ा हुआ है। अरे ग्लूकोज ब्लड में पड़ा हुआ है, इसका मतलब बॉडी की सेल में नहीं जा रहा है। जब ग्लूकोज सेल में नहीं जाता तो सेल भूखी है, बॉडी में भूख लगी है तो आदमी ज्यादा खाता है, इसको पॉलीफेजिया कहते हैं। क्या कहते हैं? पॉलीफेजिया। तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? करेक्ट आंसर यहां पे बन जाएगा D, frequent urination. Nausea, seizure या hyper activity is not the symptom of diabetes, is not the symptom of diabetes. बहुत बढ़िया। अगला question, which of the following serum measurement are not use for diagnosis of diabetes? Diabetes mellitus के डायग्नोसिस की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? डायग्नोसिस की बात हो रही है। जवाब लिखिएगा, डायग्नोसिस की बात हो रही है। पहला क्या लिखा हुआ है? फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज। दूसरा क्या लिखा हुआ है? पोस्ट प्रेंडियल ब्लड ग्लूकोज। तीसरा क्या लिखा हुआ है? इंसुलिन। चौथा क्या लिखा हुआ है? ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन या हीमोग्लोबिन A1C। सभी लोग अपना बेस्ट आंसर लिखे। क्या? अपना, कॉपी पेस्ट नहीं, अपना बेस्ट आंसर। लेट्स सी कितने लोग सही जवाब दे पाते हैं। अच्छा, उनको देने में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है जिन्होंने अभी तक अगरबत्ती नहीं की। अगरबत्ती का मतलब है लाइक बटन प्रेस नहीं किया। आप कहोगे सर इससे क्या होगा? मैं कहूंगा एक बार करके देखो, आपको पता चलने लग जाएगा। अद्भुत शक्ति का संचार होता है पूरे रोम रोम के अंदर, सेल सेल के अंदर। तो यहां पे कुछ लोगों ने सी लिखा है, सोच समझ के लिखे। क्या? सोच समझ के लिखे। याद रखें नॉट वर्ड है, डायग्नोसिस में कौन सा यूज नहीं करते। तो फास्टिंग ब्लड शुगर जो होता है ये जरूर करते हैं, और ये सौ के अंदर अंदर होना चाहिए, लेस देन हंड्रेड होना चाहिए जब किसी को डायबिटीज नहीं हो तो। नॉर्मल आदमी में लेस देन हंड्रेड होती है। दूसरा पीपी जो शुगर है वो हम चेक करते हैं, पोस्ट प्रेंडियल, इसको पीपी कहते हैं। पर पीपी शुगर जो होता है वो खाना खाने के दो घंटे बाद की होती है, दो घंटे बाद की होती है। और अगला यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? इंसुलिन। तो याद रखिएगा इंसुलिन कभी भी टेस्ट के अंदर नहीं करते। इंसुलिन तो इलाज है, इंसुलिन तो क्या है? टाइप वन डायबिटीज का इलाज है, ट्रीटमेंट है। इंसुलिन का लेवल थोड़ी देखते हैं, इंसुलिन तो इलाज है। अरे हीमोग्लोबिन ए वन सी देखते हैं, डी तो बिल्कुल सही है। हीमोग्लोबिन ए वन सी तीन महीने का एवरेज शुगर बताता है, तीन महीने का एवरेज शुगर बताता है, और ये डायबिटीज के कंट्रोल को इंडिकेट करता है। तो यहां पे ये नहीं रहेगा। इंसुलिन कभी भी हम चेक नहीं करते हैं, इंसुलिन तो दवा है, इंसुलिन कोई टेस्ट नहीं है। इंसुलिन क्या है? डायबिटीज की दवा है। तो ई नहीं रहेगा आंसर। जो ई कर रहे हैं, जो डी कर रहे हैं, उल्टा कर रहे हैं, खोटा कर रहे हैं। करेक्ट आंसर तो क्या रहेगा? सी ही रहेगा। इंसुलिन डायबिटीज का डायग्नोस्टिक टेस्ट नहीं है, इंसुलिन डायबिटीज का ट्रीटमेंट है। डाइट डायबिटीज का रिस्क फैक्टर नहीं है, डाइट भी डायबिटीज का ट्रीटमेंट है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। डगमगाओ मत भाई, डगमगाओ मत, स्टेबल रहो, अपने आप को मजबूत बनाओ, अपने कंसेप्ट पे रहो, हिलोरे मत खाओ, हिलोरे मत खाओ। अगला question, which of the following symptom do not present in hyperglycaemia?
सवाल को दोबारा पढ़ लो, मौका पूरा दे रहा हूं, लेकिन जवाब सही होना चाहिए। तो यहां पे क्या लिखा हुआ है? एक्सट्रीम थर्स्ट। दूसरा क्या लिखा हुआ है? हंगर। तीसरा है ब्लड ग्लूकोज लेस देन 60 और चौथा क्या है? ग्लाइकोसूरिया। जवाब लिखिएगा भाई, जवाब लिखिएगा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, जवाब लिखिएगा। अरे बर्फ को, पानी को बर्फ में बदलने में वक्त लगता है, बर्फ को पानी में, पानी को बर्फ में बदलने में वक्त लगता है, ढले हुए सूरज को निकलने में वक्त लगता है, ढले हुए सूरज को निकलने में वक्त लगता है। हिम्मत रख, थोड़ा और जोर लगा, किस्मत के जंग लगे दरवाजे को खुलने में वक्त लगता है। खुलेगा, एक दिन जरूर खुलेगा और उस दिन किस्मत जो है वो भी हमारे साथ होगी और मंजिल हमारे पांव के अंदर होगी। Extreme thirst, extreme thirst is the clinical sign of hyperglycaemia. Hunger, polyphagia is the clinical sign of hyperglycaemia. Glycosuria, glucose in urine, glucose in urine is the clinical sign of hyperglycaemia. पर कौन सा नहीं है? क्या कौन सा नहीं है? अरे नहीं है ये वाला, इसको क्या बोलेंगे सर? अरे इसको हाइपो बोलेंगे। क्या बोलेंगे? हाइपोग्लाइसीमिया बोलेंगे। ये हाइपर नहीं हो सकता। तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? सी बन जाएगा। इसको हाइपरग्लाइसीमिया, हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। बाकी तीनों सिम्टम किसके हैं? हाइपरग्लाइसीमिया के। हमें बोला कि हाइपरग्लाइसीमिया का सिम्टम कौन सा नहीं होता है, तो ये सिम्टम नहीं है। करेक्ट आंसर सी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Type 1 diabetes typically have the following clinical characteristic. Type 1 diabetes के क्लिनिकल साइन यहां पे पूछे। अगर कोई बच्चा टाइप 1 डायबिटीज से सफर कर रहा है जिसमें इंसुलिन जीरो, इंसुलिन नहीं होती है, बिल्कुल भी नहीं होती है, तो आपको यह बताना है कि कौन सा टाइप 1 डायबिटीज है, फीचर है। जवाब लिखिएगा, जवाब लिखे, जवाब में तेजी होनी चाहिए, जवाब में तेजी होनी चाहिए। पहला thin young with ketone present in the urine, overweight young with no ketone present in urine, thin older adult with glycosuria, overweight adult age with ketone present in urine. Type 1 diabetes का फीचर, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि टाइप 1 डायबिटीज जो होती है वो कभी भी एडल्ट एज में नहीं होती है, इसलिए गलत हो गया। ओवरवेट नहीं होती है, इसको टाइप 2 डायबिटीज होती है। टाइप 1 डायबिटीज ओल्डर एडल्ट में नहीं होती है, बच्चों में होती है। बच्चों वाली डायबिटीज को टाइप 1 डायबिटीज कहते हैं। दोनों ही गलत हो गए। अच्छा, overweight young with no ketone, अगर कीटोन नहीं है तो टाइप 1 नहीं है, क्योंकि टाइप 1 डायबिटीज में कीटोन होते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, टाइप 1 वाले बहुत ज्यादा पतले होते हैं, थिन होते हैं, एकदम दुबले पतले। क्यों? क्योंकि इस बॉडी के अंदर ग्लूकोज ज्यादा होने की वजह से बहुत ज्यादा थिन आउट हो गए वो, है ना, तो बहुत थिन आउट होते हैं, यंग एज होती है और कीटोन प्रेजेंट होते हैं यूरिन में। अरे एक करेक्ट आंसर है, ये फीचर सारे टाइप 1 डायबिटीज के। पतला होगा मरीज, उसके यूरिन में कीटोन होंगे, है ना, वो कीटो एसिडोसिस में जाता है। कीटोन क्यों बनते हैं? फैट के टूटने से कीटोन यूरिन में होंगे। और इसके अलावा वो एकदम यंग बच्चा होगा, बच्चे वाली उम्र होगी, जवान बच्चा होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ए बनेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, which of the following symptom might an older woman with diabetes mellitus complain. मतलब एक ओल्डर वुमन है, बूढ़ी अम्मा है जिसको डायबिटीज मेलाइटस हो गई है, कौन सा सिम्टम वो कंप्लेन करेगी, क्या बोलेगी वो? मतलब उसका डायबिटीज मेलाइटस हो गया है और वो बूढ़ी अम्मा है, ओल्डर वुमन है, तो क्या सिम्टम उसमें देखने को मिलेगा? पहला यहाँ पे लिखा हुआ है, पहला यहाँ पे लिखा हुआ है, बिल्कुल टाइप वन डायबिटीज को डायबिटीज मेलाइटस या जुवेनाइल डायबिटीज भी कहते हैं, बच्चों वाली डायबिटीज कहते हैं। अब आपको यह बताना है, अरे एच एच एन एस भी बताएंगे, डी के ए भी बताएंगे, अरे सारा बताएंगे, ध्यान रखो, पहले जो बताया जा रहा है उस पर फोकस करो, सब कुछ बताएंगे, कुछ भी पीछे नहीं रखेंगे हम। सवाल कह रहा है ओल्डर वुमन डायबिटीज मेलाइटस की है, क्या कंप्लेन रखेगी? Anorexia, pain intolerance, weight loss, perineal itching. जो आप लिखेगा डायबिटीज का क्या सिम्टम एक ओल्डर वुमन के अंदर देखने को मिलेगा। याद रखिएगा ओल्डर वुमन के सिम्टम जब पूछे जाते हैं और डायबिटीज का क्या कंप्लेन लेके आएगी, तो यहाँ पे पहला एनोरेक्सिया, तो this is not the complain. ये ज्यादातर यंग एज वाले बच्चों में जो टाइप वन डायबिटीज होती है उनमें होता है कीटोएसिडोसिस की वजह से, नोजिया या वॉमिटिंग जो होता है वो डीकेए की वजह से होता है। इनमें नॉर्मली एडल्ट एज में कीटोएसिडोसिस डेवलप नहीं होती है, तो ये गलत जवाब हो गया। दूसरा लिखा हुआ है पेन इंटॉलरेंस, डायबिटीज से दर्द का कोई संबंध नहीं है, हालांकि कुछ बॉडी में पेन होता है डायबिटीज वालों को, लेकिन इंटॉलरेंस हो ऐसा दर्द भी नहीं होता है। और weight loss, weight loss type one diabetes में होता है, ये अम्मा है, अम्मा है, अम्मा, तो अम्मा यानी टाइप टू की है, तो इसमें ये पहला साइन नहीं है। वेट लॉस ज्यादातर थिन आउट जो होता है वो टाइप वन के बच्चे होते हैं, तो इनको क्या हो जाएगा, इनके पेरिनियल एरिया में ईचिंग रहेगी। याद रखिएगा जो डायबिटीज के मरीज होते हैं उनको फंगल इंफेक्शन, कौन सा इंफेक्शन? फंगल इंफेक्शन बहुत कॉमन होता है, और वेजाइना का या पेरिनियल का फंगल इंफेक्शन जो है इस उम्र में बहुत कॉमन है। और कई सारी फीमेल्स जो होती है वो डायबिटीज डायग्नोस ही फंगल इंफेक्शन लेके आती है और उससे होती है। मेल में भी फंगल इंफेक्शन हो जाता है, जहां पे ग्लूकोज का लेवल ज्यादा रहेगा वहां पे फंगस बहुत जल्दी ग्रोथ कर जाते हैं, और फंगल इंफेक्शन इसके डायग्नोस्टिक टेस्ट के रूप में, डायग्नोस्टिक साइन के रूप में वहां पे अपीयर होते हैं और इसको हम डायग्नोस कर जाते हैं डायबिटीज को। क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया। अगला question, blood sugar is well controlled when haemoglobin A one C is.
हीमोग्लोबिन A1C कितने से कम हो तो ब्लड ग्लूकोज जो है उसको वेल कंट्रोल बोला जाएगा। पहला लिखा हुआ है बिलो सेवन परसेंट, दूसरा है बिटवीन ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट, तीसरा है लेस देन one eighty M G पर डीएल और चौथा है बिटवीन नाइनटी टू one thirty M G पर डीएल। ब्लड ग्लूकोज लेवल कितना होगा तो हम उसको वेल कंट्रोल्ड डायबिटीज बोलेंगे। वेल कंट्रोल्ड डायबिटीज, जो आप लिखिएगा, डायबिटीज को वेल कंट्रोल कब बोला जाएगा। अब याद रखिएगा फंगल इंफेक्शन कैसे होता है। फंगल इंफेक्शन होता है जब ग्लूकोज का लेवल ज्यादा होता है, जहां हाइपरग्लाइसीमिया रहता है वहां पे वो फंगस के लिए अप्रोप्रिएट एनवायरनमेंट है ग्रोथ के लिए, और यूरिन में ग्लूकोज बार बार आता है तो उस जगह पे फंगल ग्रो कर जाती है, फंगल इंफेक्शन हो जाता है। हाँ, वेल कंट्रोल्ड। अब देखिएगा हमने बोला diabetes blood sugar well controlled है तब जब हीमोग्लोबिन A1C। अब मैक्सिमम लोग क्या जवाब लिख रहे हैं, डी जवाब लिख रहे हैं। अब डी में क्या लिखा हुआ है कि नब्बे से एक सौ तीस, ये क्या है, ये ब्लड शुगर है। ये क्या है, ये ब्लड शुगर है। और मेरे लाला आपको ये पता होना चाहिए कि हमने हीमोग्लोबिन A1C पूछा है, और A1C कभी भी इस रिपोर्ट से नहीं आती है। A1C का रिपोर्ट तो हमेशा परसेंटेज में होता है, तो डी कैसे हो सकता है, जरा थोड़ा तो सोचो, थोड़ा सोचो डी कैसे बन सकता है, क्योंकि A1C की रिपोर्ट हमेशा परसेंटेज वैल्यू में होगी, और ये तो ग्लूकोज लिखा हुआ है, ये तो ग्लूकोज लिखा हुआ है, तो ये तो दोनों ही नहीं होंगे, सी और डी तो धरते ही गलत हो गए। तो अब क्या बचा, ये परसेंटेज वैल्यू है ये, और ये, ये भाई साहब very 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 poor control है ना, ये इतना ज्यादा पुअर कंट्रोल है जहां पे बारह से पंद्रह हीमोग्लोबिन A1C सात और उससे कम होना चाहिए, बारह से पंद्रह A1C है, कभी जवाब नहीं होगा, कभी जवाब नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा, बिलो सेवन परसेंट। हमने A1C का पूछा है, थोड़ा सवाल को, थोड़ा सवाल को ढंग से पढ़े, पूरा सवाल पढ़े, ऑप्शन को ढंग से पढ़े, फिर जवाब दे। क्या फिर जवाब दे। ये ग्लूकोज वाले हैं, ये है आपका वेरी वेरी पुअर कंट्रोल, तो करेक्ट आंसर ये बनेगा। समझ में आया तो बोले यस, बहुत बढ़िया। सात से कम होना चाहिए, क्या A1C सात से कम होना चाहिए, डायबिटीज बेस्ट कंट्रोल है, सात से कम। अगर ये फाइव पॉइंट सिक्स कितने से कम, पांच पॉइंट छह से कम हो, लेस देन फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट हो, तो there is no diabetes, absolutely no diabetes, ऐसा हम बोल देते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक मरीज है डायबिटीज का, मॉर्निंग में उसके ग्लूकोज का लेवल आया पचास। सवाल फंसाएगा, सोच समझ के जवाब लिखिएगा। और जिन्होंने अभी अगरबत्ती नहीं लगाई, या अगरबत्ती का मतलब है लाइक बटन नहीं दबाया, उनको थोड़ा समझ में कम आएगा, अब आप पे डिपेंड करता है। तो यहां पे देखिएगा पचास है ग्लूकोज, पेशेंट जो है उसमें स्वेटी है, कोल्ड है, कामी स्किन है, मरीज को पसीना आ रहा है, थोड़ा ठंडा हो गया है और कामी स्किन है।
आपको कौन सा इंटरवेंशन मोस्ट इंपोर्टेंट काम में लेंगे? मरीज का ग्लूकोज कितना है? 50 है। मरीज का ग्लूकोज कितना है? 50 है। और मरीज जो है उसमें सिम्टम आ रहे हैं। क्या आ रहे हैं? सिम्टम आ रहे हैं। ग्लूकोज 50 है और मरीज में क्या आ रहे हैं? सिम्टम आ रहे हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट एक्शन क्या होगा? सभी लोग अपना अपना जवाब लिखे। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, क्या बात है। सभी लोग अपना आंसर लिखे। और कुछ लोग लिख रहे हैं रीचेकिंग, बहुत अच्छे। और कुछ लोग लिख रहे हैं पेशेंट को आधा कप फ्रूट जूस दे देंगे। दो तरह के जवाब यहां पे आ रहे हैं। मतलब डॉक्टर को फोन नहीं करेंगे और पेशेंट को नथिंग बाय माउथ एनपीओ नहीं करेंगे। ये आप लोगों का मत है। फिर सुन लीजिएगा, मरीज का ग्लूकोज है 50 और सिम्टम आ रहे हैं। ग्लूकोज है 50 और सिम्टम आ रहे हैं। और सिम्टम क्या है? सिम्टम है स्वेटी, पसीना हो रहा है, ठंडा हो रहा है मरीज, और एकदम कामी स्किन हो गई है, बिल्कुल ठंडा पड़ गया मरीज, बिल्कुल ठंडा पड़ गया है। और ये है उसका शुगर। क्या करेंगे, क्या करेंगे, जवाब लिखे। अब देखो कुछ लोग कह रहे हैं रीचेक करेंगे। देखो भाई, देखो भाई, पहले तो मैं ये कर देता हूं कि ये तो बिल्कुल खोटा है। क्यों? क्योंकि जब 50 है और सिम्टम आ गए हैं तो चेक करके क्या करना चाहते हो? हाइपोग्लाइसीमिया तो हो गया है। क्या हाइपोग्लाइसीमिया तो हो गया है। अब वापस चेक करके आप क्या कंफर्म करना चाहते हो और, और क्या कंफर्म करना चाहते हो? ये तो धरते ही गलत है, क्योंकि जब सिम्टम आ गए हैं तो दोबारा चेक करने का कोई सेंस ही नहीं बनता है। गलत हो गया। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, कुछ लोग कह रहे हैं डॉक्टर को कॉल करेंगे, अरे हाइपोग्लाइसीमिया है, आएगा तब तक निपट जाएगा, आएगा तब तक निपट जाएगा, तो ये नहीं करेंगे। और अगर मुंह से कुछ ले रहा है तो एनपीओ क्यों करना, दे दो, दे दो, मीठा दे दो, फ्रूट जूस पिला दो, ग्लूकोज को बढ़ा दो, बाबा जी को, बाबा जी को स्वर्ग के द्वार से वापस ले आओ, उद्धार कर दो, यमराज से वापस ले आओ, क्योंकि बाबा जी जा रहे हैं, बाबा जी जा रहे हैं। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? बी रहेगा, उसको जूस दे दो। क्या जूस दे दो। कौन सा स्टेटमेंट, कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है regarding diabetic ketoacidosis? Type 1 diabetes का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन क्या होता है कि इसमें डायबिटिक कीटोएसिडोसिस हो जाती है। क्या हो जाती है? कीटोएसिडोसिस। कीटोएसिडोसिस क्या है? जब फैट टूटती है तो क्या बनते हैं? कीटोन बनते हैं। फैट टूटती है तो क्या बनता है? कीटोन। तो ये कीटोएसिडोसिस है। अब कीटोएसिडोसिस के बारे में इनकरेक्ट क्या है, आपको ये पूछ लिया है। रिगार्डिंग कीटोएसिडोसिस कौन सी चीज इनकरेक्ट है, जवाब लिखिएगा। बिल्कुल रसगुल्ला खिला सकते हो, गुलाब जामुन खिला सकते हो, मीठा जूस पिला सकते हो, शहद दे सकते हो, टॉफी दे सकते हो, मीठा होना चाहिए। क्या मीठा होना चाहिए? कुछ मीठा हो जाए, ये बाबा जी को कहेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इनकरेक्ट रिगार्डिंग डायबिटिक कीटोएसिडोसिस। पहला है ketoacidosis occur mainly in type 1 diabetes, कोई गलत बात नहीं है, बिल्कुल सत्य बात है। Ketones are present in urine, urine में कीटोन आएंगे, बिल्कुल सत्य बात है, कोई समस्या नहीं है।
Cheyne Stokes breathing will always present in ketoacidosis. Ketoacidosis में चाइन स्ट्रोक ब्रीदिंग हमेशा प्रेजेंट होती है, बिल्कुल खोटा स्टेटमेंट है। कीटोएसिडोसिस में जो ब्रीदिंग होती है वो चाइन स्ट्रोक नहीं होती है, वो ब्रीदिंग होती है कॉस्मॉल्स। क्या होती है? कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग होती है। इस ब्रीदिंग को कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग कहते हैं। वहां पे एसिडोसिस की वजह से होती है, एयर हंगर बोलते हैं इसको। ये चाइन स्ट्रोक ब्रीदिंग नहीं होती है, तो ये गलत है, सी वाला इनकरेक्ट पूछा था। और लास्ट है severe hypoglycaemia is a hallmark sign. Ketoacidosis का हॉलमार्क साइन हाइपोग्लाइसीमिया नहीं होता है, ये भी खोटा है। तो ये दोनों स्टेटमेंट, यहां पे हमने पूछा स्टेटमेंट या स्टेटमेंट्स, तो both are the incorrect, both are the incorrect. जो जो जिन्होंने डी दिया है वो वापस सी पे ना जाए, वो सी और डी दोनों लिखे, क्योंकि जिंदगी में कई बार हम जैसा सोचते हैं वैसा होता नहीं है, क्या से क्या हो जाता है देखते ही देखते। तो आपके दोनों ही जवाब सही है, सी भी सही है और डी भी सही है, दोनों ही कीटोएसिडोसिस के साइन नहीं है। क्या साइन नहीं है? बहुत ही बढ़िया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े हैं। एक मरीज है जिसको डायबिटीज है और सर्जरी के लिए तैयार कर रहे हैं। मरीज क्या फील कर रहा है कि उसको लग रहा है कि उसका शुगर जो है वो लो हो गया है। आपने जब चेक किया तो उसका ग्लूकोज जो है वो आया 52। ग्लूकोज कितना आया? 52 आया। मरीज को लगा कम हो गया है, आपने चेक किया तो कितना आया? 52 आया। क्या 52 आया है? तो अब आपको बताना है कि अगला नर्सिंग इंटरवेंशन क्या रहेगा, अगला नर्सिंग इंटरवेंशन क्या रहेगा। पहला क्या लिखा हुआ है? पहला क्या लिखा हुआ है? Administer dextrose 50%, administration dextrose 50%। हाँ कोई बात नहीं भाई, डी और सी ध्यान देके जवाब दिया करो बस, और कुछ नहीं। बहुत बढ़िया। तो dextrose 50% IV, continue to monitor the glucose. अगला है give the patient 4 ounce of fruit juice और none, this is a normal blood glucose reading. कुछ नहीं करेंगे, ये नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज रीडिंग है। चार ऑप्शन है, जवाब सोच समझ के लिखिएगा। सवाल इंटरेस्टिंग है, मरीज का 52 है ब्लड ग्लूकोज का लेवल, ब्लड ग्लूकोज का लेवल 52 है। जवाब लिखिएगा क्या आंसर है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कुछ लोगों का जवाब ए है, कुछ लोगों का जवाब सी है, कुछ लोगों का जवाब ए है, कुछ का सी है। और सी में लिखा हुआ है give the patient 4 ounce fruit juice. ये प्रीवियसली तो सही था, लेकिन ये जो भाई साहब है ये नथिंग बाय माउथ है। अरे मरीज एनपीओ है, मरीज का ऑपरेशन होना है और फिर आप मुंह से कैसे पिला सकते हो? थोड़ा तो दिमाग लगाओ, थोड़ा तो दिमाग लगाओ। आपका मरीज एनपीओ है, एनपीओ मरीज को ओरली अलाउ नहीं है, इसलिए सी जवाब तो यहाँ पे नहीं रहेगा। अच्छा, कंटिन्यू मॉनिटर से कुछ नहीं होगा, हाइपो हो गया है, हाइपो हो गया है, नॉर्मल नहीं है ये, ये नॉर्मल नहीं है, मरीज एनपीओ है, हाइपो हो चुका है। हाइपो का इलाज यहाँ पे आईवी ग्लूकोज ही रहेगा। यहाँ पे मरीज को क्या रहेगा? हाइपो का इलाज आईवी ग्लूकोज ही रहेगा। और आईवी ग्लूकोज कहाँ लिखा हुआ है? ए ऑप्शन में है। 50% डेक्सट्रोज जो है वो प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग यहाँ पे मरीज को आईवी लगा देंगे और उससे मरीज का हाइपोग्लाइसीमिया ट्रीट हो जाएगा। सिंपल कंसेप्ट है, याद रह जाएगा। सवाल को पूरा पढ़े, ऑप्शन को पूरा समझे, बेस्ट जवाब लिखे। छोटे छोटे कंसेप्ट क्वेश्चन में छुपे हुए होते हैं और इन्हीं को हम भूल जाते हैं एग्जाम में, और उसकी वजह से एग्जाम में माइनर मिस्टेक्स हो जाती है। अरे सर अच्छा पढ़ा, बढ़िया पढ़ा, तैयारी जबरदस्त थी, थोड़ा सा रह गया। मेरे लाला थोड़ा नहीं रहोगे अगर आपने थोड़ा सा ध्यान रखा तो। कितना? थोड़ा सा ध्यान रखा तो। तो थोड़ा ध्यान रख लिया करो, सवाल को ढंग से पढ़ लिया करो, क्वेश्चन के अंदर कंसेप्ट को पकड़ लिया करो, सवाल एक्चुअली में क्या पूछ रहा है वो समझ लिया करो, आपका सवाल कभी भी गलत नहीं होगा। क्या? कभी भी गलत नहीं होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ए रहेगा, डेक्सट्रोज 50%। अब कई लोग कह रहे हैं अरे सर ये 50% थोड़ी आता है, ये तो 25। अरे दोस्त ऑप्शन में दिमाग नहीं लगाना है। क्या? ऑप्शन में दिमाग नहीं लगाना है, जो लिखा हुआ है उसको जवाब चूज करो, कंसेप्ट पकड़ो, कवि का भाव समझो, शब्दों पे मत जाओ। क्या? शब्दों पे मत जाओ, भाव को समझो। है तो डेक्सट्रोज ही ना, अपना क्या लग रहा है, 50 कह रहा तो 50 दे दो, 25 से ज्यादा ही है 50, और जल्दी ठीक हो जाएगा मरीज, अपना क्या लगेगा, समझ रहे हो मेरी बात को? तो आप भाव पे जाओ, क्या भाव पे जाओ। अगला क्वेश्चन देखिएगा, insulin forces which of the following electrolyte out of the plasma and into the cell. याद रखिएगा हमारा जो ब्लड है, जैसे हमारा जो ये ब्लड वेसल है, इस ब्लड वेसल के अंदर सेल्स होती है, ये सेल है, ठीक बात है, ये सेल है, और इस सेल के बाहर ब्लड है, इस सेल के बाहर ब्लड है, इस ब्लड के अंदर क्या है, इंसुलिन है, ग्लूकोज है और इलेक्ट्रोलाइट्स है। इंसुलिन है, ग्लूकोज है और इलेक्ट्रोलाइट्स है। अब आपको क्या करना है, इस सेल के अंदर इंसुलिन है, इस सेल, इस ब्लड के अंदर क्या है, इंसुलिन है, इसके अंदर क्या है, ग्लूकोज है, और एक मेजर इलेक्ट्रोलाइट होता है जो सेल के अंदर होता है, उसको पोटेशियम कहते हैं। क्या कहते हैं? पोटेशियम। अब इंसुलिन का क्या काम होता है, इंसुलिन इस सेल के दरवाजे को खोलता है। क्या करता है, सेल के ऊपर पाया जाने वाला जो दरवाजा है, इस दरवाजे को खोलने का काम करता है इंसुलिन। जैसे ही दरवाजा खुलता है तो इस दरवाजे के खुलने पे ये जो बाहर वाला ग्लूकोज है, इसकी एंट्री सेल के अंदर होती है। न केवल ग्लूकोज, सेल के बाहर जो एक्स्ट्रा सेलुलर ब्लड के अंदर जो पोटेशियम है उसकी एंट्री भी सेल में हो जाती है। तो इंसुलिन पोटेशियम और ग्लूकोज उसकी एंट्री कहां कराता है? उन दोनों को पकड़ के सेल के अंदर ले जाता है। अगर ब्लड में पोटेशियम का लेवल ज्यादा होता है तो हम इलाज के लिए भी इंसुलिन काम में लेते हैं। आपको पता हो तो जब हाइपरकैलेमिया होता है तो इलाज के लिए भी क्या काम में लेते हैं? इंसुलिन काम में लेते हैं। और जब हाइपरग्लाइसीमिया हो तो भी इलाज के लिए इंसुलिन काम में लेते हैं। अगर हाइपरकैलेमिया का इलाज कर रहे हैं तो इंसुलिन हमेशा ग्लूकोज के साथ में देते हैं, क्योंकि हाइपोग्लाइसीमिया की रिस्क है मरीज को। और अगर हाइपरग्लाइसीमिया का इलाज कर रहे हैं तो इंसुलिन के साथ में पोटेशियम देते हैं, क्योंकि मरीज को हाइपोकैलेमिया की रिस्क है। समझ रहे हो बात को? तो डायबिटीज वाले मरीज में हाइपोकैलेमिया की रिस्क है और हाइपरकैलेमिया वाले मरीज के इलाज के दौरान हाइपोग्लाइसीमिया की रिस्क है। ये इंटरडिपेंडेंट पॉइंट है दोनों। तो जो इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस होता है उसका क्या नाम है? पोटेशियम है। इसलिए हम जब भी इंसुलिन देते हैं किसी मरीज को तो पोटेशियम देते हैं, और जब भी किसी मरीज के पोटेशियम को कम करने की दवाई देते हैं तो साथ में ग्लूकोज देते हैं। समझ लो मेरी बात को? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या रहेगा? डी रहेगा। पोटेशियम का इंबैलेंस हो जाता है, इंसुलिन पोटेशियम को पकड़ के सेल के अंदर डाल देता है। Next question, client with type one diabetes may require which of the following change to their daily routine during period of infection. एक मरीज है टाइप वन डायबिटीज का है, और इस टाइप वन डायबिटीज वाले मरीज में क्या हो गया है? इंफेक्शन हो गया है, है ना। अब आपको यह बताना है कि इसमें कौन सा चेंज डेली रूटीन में चेंज करना पड़ेगा जब मरीज को इंफेक्शन हो गया है। डेली रूटीन के अंदर क्या चेंज करना पड़ेगा अगर उसको इंफेक्शन हो गया तो, और मरीज टाइप वन का है। टाइप वन मरीज का मतलब हो गया इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस का मरीज है। तो आपको यह बताना है no change, less insulin, more insulin, oral anti diabetic agent. सभी लोग अपना बेस्ट जवाब लिखे। टाइप वन डायबिटीज का मरीज है मतलब इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज वाला मरीज है, मतलब जुवेनाइल डायबिटीज का मरीज है, तो आपको यह बताना है कि क्या करेंगे उस मरीज में जब इंफेक्शन हो गया है। अगर इंफेक्शन हो जाए तो क्या करेंगे? No changes, less insulin, more insulin, oral anti diabetic agent. और अगर कोई जवाब दे रहा है तो क्यों करेंगे ऐसा? जैसे आप कह रहे हो कि कम देंगे इंसुलिन तो क्यों, कोई चेंज नहीं करेंगे तो क्यों, ज्यादा देंगे तो क्यों, और ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट OHA ये देंगे तो क्यों, मतलब गोली देंगे, इंसुलिन बंद कर देंगे, थोड़े दिन गोली देंगे, तो ऐसा क्यों? जवाब लिखिएगा। तो याद रखिएगा, जब आपको यह पूछा जाए कि मरीज टाइप वन डायबिटीज का है और उसको इंफेक्शन हो गया है, क्या हो गया? इंफेक्शन। याद रखें कि इंफेक्शन जब भी होता है हमारी बॉडी में, और अगर ग्लूकोज का लेवल बॉडी में ज्यादा रहता है, ग्लूकोज का लेवल ज्यादा रहता है, तो इंफेक्शन जो है वो हील नहीं होता है, है वुंड हीलिंग जो होती है वुंड हीलिंग जो होती है वो धीरे हो जाती है। क्या हो जाती है? स्लो हो जाती है, धीरे हो जाती है। तो अगर आप इस वुंड हीलिंग को फास्ट करना चाहते हो तो आपको ग्लूकोज को टाइट कंट्रोल करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? टाइट कंट्रोल करना पड़ेगा ग्लूकोज को, एब्सोल्यूट कंट्रोल करना पड़ेगा ग्लूकोज को। जबरदस्त वाला कंट्रोल चाहिए यहाँ पे। अब जबरदस्त वाला अगर आपको ग्लूकोज को कंट्रोल करना है, ग्लूकोज को टाइट कंट्रोल करना है, तो चेंज तो करना पड़ेगा। और इंसुलिन को कम करने से ग्लूकोज टाइट कंट्रोल नहीं होगा। तो इंसुलिन को क्या कर दो, इंसुलिन को थोड़ा बढ़ा दो, इंसुलिन की डोज को बढ़ा दो, और ग्लूकोज एकदम टाइट कंट्रोल होगा तो क्या होगा, वहां पे वुंड की हीलिंग जो है वो अच्छी होने लग जाएगी और फास्ट होने लग जाएगी, इंफेक्शन जल्दी ट्रीट हो जाएगा। और जब भी मरीज को इंफेक्शन होता है और अगर वो पहले से ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट ले रहा है तो भी उसमें इंसुलिन शुरू कर देनी होती है, क्योंकि ओएचए से ग्लूकोज अच्छे से कंट्रोल नहीं होता है। डायबिटीज की सबसे अच्छी दवाई क्या है? इंसुलिन ही है, क्योंकि ये बीमारी इंसुलिन की कमी से होती है। तो जो जैसे थायराइड, हाइपोथायरॉयडिज्म थायराइड की कमी से, तो हम थायराइड देते हैं, वैसे ही ये इंसुलिन की कमी है सो इंसुलिन दो, तो इंसुलिन इसका सबसे अच्छा इलाज होता है, इसलिए हम इंसुलिन यहाँ पे देना पसंद करते हैं। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। एक मरीज है जो हम इंसुलिन ले रहा है, एनपीएच इंसुलिन। याद रखिएगा यहाँ पे एक इंसुलिन का नाम लिख दिया हमने, एनपीएच इंसुलिन। इंसुलिन बेसिकली चार तरह की होती है। एक इंसुलिन जो होती है वो इंसुलिन रैपिड एक्टिंग होती है। क्या होती है? Rapid acting. एक इंसुलिन होती है रैपिड एक्टिंग, एक इंसुलिन होती है, एक इंसुलिन होती है रैपिड एक्टिंग। रैपिड एक्टिंग का मतलब होता है बहुत फास्ट एक्ट करने वाली। दूसरा इंसुलिन जो होता है वो आपका जो है मतलब फास्ट क्विक एक्टिंग, और एक इंसुलिन होता है इंटरमीडिएट एक्टिंग, एक इंसुलिन होता है लॉन्ग एक्टिंग। तो एक रैपिड एक्टिंग, एक fast acting, fast acting insulin जिसको हम रेगुलर इंसुलिन कहते हैं, रेगुलर इंसुलिन, हम इंसुलिन। एक होती है आपकी इंटरमीडिएट, जो एनपीएच इंसुलिन होती है इंटरमीडिएट होती है, इसको बोलते हैं इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट। तो rapid acting, fast acting, intermediate acting, और एक होती है आपकी लॉन्ग एक्टिंग, लॉन्ग एक्टिंग। ऐसे चार तरह की इंसुलिन होती है। अच्छा, एक्टिंग वर्ड यहां पे पीछे लगा है, एक्टिंग वर्ड का मतलब है इंसुलिन का एक्ट, मतलब इंसुलिन बॉडी में जाएगी, जाके काम करना शुरू करेगी और काम का पीक बनेगा ऐसे। तो एक रैपिड एक्टिंग, एक शॉर्ट एक्टिंग, इसको फास्ट की जगह शॉर्ट लिख दो, ज्यादा अच्छा वर्ड है, शॉर्ट एक्टिंग, एक आपका इंटरमीडिएट एक्टिंग और एक लॉन्ग एक्टिंग। रैपिड एक्टिंग जो होती है ये वेरी शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन है, दिन में इसको छह बार दे सकते हो, जाते ही काम करती है, थोड़ी देर में पीक बन के दो घंटे में असर खत्म हो जाता है। शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन अंदर जाती है, थोड़ी देर रहती है, आधे घंटे बाद में बढ़ना शुरू होती है, दो घंटे तीन घंटे पे पीक बनता है, सात से आठ घंटे पे रहती है। तो ये इंसुलिन दिन में तीन बार दे सकते हैं क्योंकि आठ से दस घंटे में तक ये बॉडी में रहती है।
और जो आपका इंटरमीडिएट एक्टिंग इंसुलिन है इसका पीक बनता है 12 से 16 घंटे में, तो इसको दिन में दो बार दिया जा सकता है। और ये जो लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन है इसका कभी भी पीक नहीं बनता है, इसका कभी भी पीक नहीं बनता है। याद रखिएगा रैपिड एक्टिंग इंसुलिन को लिस्प्रो कहते हैं। क्या कहते हैं? लिस्प्रो। ये जो शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन होती है इसको हम किस नाम से जानते हैं? रेगुलर, रेगुलर या ह्यूमन एक्ट्रापिड इंसुलिन, एकमात्र इंसुलिन जिसको आईवी देते हैं, इंट्रावीनस ह्यूमन एक्ट्रापिड इंसुलिन। ये जो एनपीएच इंसुलिन होती है इसको, ये एनपीएच इंसुलिन को एन इंसुलिन कहते हैं। क्या कहते हैं? एन इंसुलिन कहते हैं, इंटरमीडिएट एक्टिंग इंसुलिन कहते हैं। और ये जो लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन होती है इसको हम ग्लार्जिन इंसुलिन कहते हैं, ग्लार्जिन, या इसी को हम लेंटस इंसुलिन कहते हैं। कौन सी इंसुलिन? लेंटस, लेंटस या ग्लार्जिन, जिसका कोई पीक नहीं बनता है, जिसका कोई पीक नहीं बनता है, स्मूथली 24 घंटे तक काम करती है और ग्लूकोज को सबसे अच्छा रेगुलेट करती है। अब देखो अगर हम रेगुलर इंसुलिन और ये एन इंसुलिन मतलब आर और एन इन दोनों को मिला दे तो इनको मिला के बनाई जाने वाली इंसुलिन को मिक्सटार्ड इंसुलिन कहते हैं, जो पांचवी इंसुलिन है। कौन सी इंसुलिन है? मिक्सटार्ड इंसुलिन है, मिक्सटार्ड। अभी यहां पे आपको क्या पूछा कि मरीज है ये एनपीएच ले रहा है इंसुलिन, मॉर्निंग के अंदर इसने लिया और हमने इसको इंस्ट्रक्ट किया कि उसको जो है most likely time for hypoglycaemia reaction to occur. Hypoglycaemia कब हो सकता है उसको? जो मरीज इंसुलिन लेता है वो हाइपोग्लाइसीमिया के रिस्क पे होता है, उसकी शुगर बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। तो आपको यह बताना है कि इसको हाइपोग्लाइसीमिया कब हो सकता है। तो मैंने बोला इसका पीक होगा तब हाइपोग्लाइसीमिया होगा। और ये अगर एन इंसुलिन है दिन में दो बार देते हैं तो पीक 12 से 16 घंटे पे बनेगा। तो पहला लिखा हुआ है 2 से 4 घंटे नहीं, 4 से 12 घंटे नहीं, पीक कब बनेगा? पीक ये बनेगा 16 से 18 घंटे, इसके लगाने के 16 घंटे के आसपास पीक बनेगा और 18 से 24 घंटे तक नहीं होता है। तो इसका हाइपोग्लाइसीमिया की रिस्क जो होती है वो ज्यादातर 16 टू 18 आवर्स ये समय रहता है तब इसका पीक बन, सॉरी 16 से 18 घंटे तो ये खत्म हो जाती है, हाइपोग्लाइसीमिया होगा पीक बनेगा तब। तो इसका पीक कब बनेगा? 4 से 12 घंटे। यहां पे तो इसका असर खत्म हो जाता है, 18 घंटे तो बहुत ज्यादा है, है ना, 18 और 24 घंटे बहुत ज्यादा है, और 2 से 4 घंटे पे तो ये असर ही नहीं करती है। तो इसका पीक बनता है 4 से 12 घंटे, एग्जैक्टली 12 से 16 है तो मिनिमम वाले को हम प्रायोरिटी देते हैं, तो 4 से 12 घंटे। तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? बी बन जाएगा। आंसर चेंज करने में फुर्ती बहुत है आपकी, है, बी से सी, सी से बी, ऐसे भागो मत दोस्त, क्योंकि कई बार, कई बार मामले बदल जाते हैं। बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है और आपको ऐसे चेंज नहीं होना है, अपने कंसेप्ट पे रहना है। क्या? अपने कंसेप्ट पे रहना है। बहुत बढ़िया। अगला है what insulin type can be given IV. मैंने बोला 4 तरह की इंसुलिन होती है और 4 तरह की इंसुलिन में रेगुलर इंसुलिन जो होती है इसको आर इंसुलिन कहते हैं, शॉर्ट एक्टिंग है। लिस्प्रो इंसुलिन होती है, ये वेरी शॉर्ट एक्टिंग या रैपिड एक्टिंग है। क्या है ये? रैपिड एक्टिंग है। एनपीएच इंसुलिन जो होती है ये एन इंसुलिन है, इंटरमीडिएट है।
इंटरमीडिएट है, और ये जो है ये लॉन्ग एक्टिंग है। क्या है ये? लॉन्ग एक्टिंग है। ऐसी चार तरह की इंसुलिन होती है। चार टाइप वन डायबिटीज का इलाज इंसुलिन है, और इंसुलिन के चार तरीके हैं। Regular is the R insulin, और ये शॉर्ट एक्टिंग है, ये रैपिड एक्टिंग है लिस्प्रो, एन इंसुलिन इंटरमीडिएट है, और ये लॉन्ग एक्टिंग है। एकमात्र इंसुलिन जिसको कैसे देना है, आईवी देना है। आपको ये बताना है आईवी किसको देते हैं, तो मैंने अभी बताया है कि एकमात्र इंसुलिन जो आईवी देते हैं वो आर इंसुलिन है। R insulin can be given IV, और इससे बनता है आर आई वी ई आर। तो इमरजेंसी रेस्पॉन्स में आर इंसुलिन को आईवी देते हैं, इसको रिवर कहते हैं, रिवर। इमरजेंसी में बाढ़ आती है, बाढ़ आती है तो बचाना पड़ेगा। बचाने के लिए इमरजेंसी में, इमरजेंसी रूम के अंदर रेस्क्यू करने के लिए आईवी इंसुलिन कौन सी देते हैं? Are insulin. तो कंसेप्ट क्या बन गया? रिवर। याद रह जाएगा जिंदगी भर, रिवर याद रखना है जिंदगी भर। एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है ए। एक्सेसिव थर्स्ट, बहुत ज्यादा प्यास, volume of very dilute, dilute volume का आना, और यूरिन में भी सिम्टम ऑफ, बहुत ज्यादा प्यास का लगना, डाइल्यूट फॉर्म के अंदर यूरिन का आना, ये किसका सिम्टम है? लेट्स सी कितने लोग सही जवाब दे पाते हैं। Urinary tract infection, diabetes insipidus, viral gastroenteritis, hypoglycaemia. जवाब लिखे अपना अपना, जवाब किसका लिखे? अपना अपना। बहुत बढ़िया। रैपिड एक्टिंग ही आईवी दी जा सकती है, इसलिए आईवी देते हैं। आईवी से ग्लूकोज जल्दी कम होता है, कीटोएसिडोसिस में ऐसा देते हैं, बहुत ज्यादा हाइपरग्लाइसीमिया होता है तब ऐसा करते हैं। जवाब लिखे अपना अपना, बहुत बढ़िया। सभी क्या जवाब लिखे? अपना अपना, बहुत बढ़िया। तो यहां पे UTI, diabetes insipidus, viral gastroenteritis और हाइपोग्लाइसीमिया, हाइपोग्लाइसीमिया याद रखें कि क्या हो रहा है? एक्सेसिव थर्स्ट मतलब क्या हो रहा है? पॉलीडिप्सिया। क्या हो रहा है? पॉलीडिप्सिया। दूसरा क्या लिखा हुआ है? Volume of very dilute urine, polyuria, polyuria, polydipsia और पॉलीयूरिया डायबिटीज के सिम्टम है, डायबिटीज के सिम्टम है। लेकिन यहां पे लिखा हुआ है डायबिटीज इंसिपिटस। क्या लिखा हुआ है? डायबिटीज मेलाइटस नहीं लिखा हुआ है। टाइप वन डायबिटीज को डायबिटीज मेलाइटस कहते हैं, यहां पे तो डायबिटीज इंसिपिटस लिखा हुआ है। एक हाइपोग्लाइसीमिया है, वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस है, यूटीआई है। तो जो आप थोड़ा सोच समझ के बनेगा तभी मामला बनेगा। और यहां पे डायबिटीज इंसिपिटस लिखा हुआ है मेरे दोस्त। अब याद रखो डायबिटीज मेलाइटस जो बीमारी होती है उसके अंदर एक और साइन होता है, और उस साइन को, उस साइन को पॉलीफेजिया कहते हैं।
याद रखें इसमें हाइपोग्लाइसीमिया नहीं होता है, हाइपरग्लाइसीमिया होता है। क्या होता है? हाइपरग्लाइसीमिया। हाइपोग्लाइसीमिया में कभी भी थ्री पी साइन नहीं होते हैं, हाइपरग्लाइसीमिया होगा तभी डायबिटीज मेलाइटस होगा, तो ये तो गलत हो गया। गैस्ट्रोएंटाइटिस में डायरिया वॉमिटिंग होता है। क्या होता है? डायरिया होता है, डायरिया। क्या होता है? डायरिया। और क्या होता है? वॉमिटिंग होता है, वॉमिटिंग ये होगा। और यूटीआई जो होता है इसमें स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट, लेस और फ्रीक्वेंट यूरिन आता है, less and frequent urine with burning, with fever, with chills, तो ये भी नहीं है। तो करेक्ट आंसर तो यही रहेगा। डायबिटीज मेलाइटस ऑप्शन में है नहीं। डायबिटीज इंसिपिटस जो कि एडीएच हार्मोन की डेफिशिएंसी से होता है, एडीएच की डेफिशिएंसी से, एंटी डायबिटिक हार्मोन की डेफिशिएंसी से, ये जो बी आंसर है वो करेक्ट है। और ये बीमारी हम आगे पढ़ने वाले हैं, लेकिन ये थोड़ा कंफ्यूजिंग रहता है डायबिटीज मेलाइटस और इंसिपिटस, तो कंफ्यूज ना हो, वो तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी के एडीएच के नहीं होने की वजह से होगी और ये इंसुलिन के नहीं होने की वजह से होगी, तो दोनों दिखती सेम है पर होती नहीं है। और दोनों बीमारियों के अंदर, दोनों बीमारियों के अंदर पोलीयूरिया होता है। अब यूरिन जब ज्यादा आता है तो यूरिन डाइल्यूटेड होता है क्योंकि उसमें वाटर ज्यादा होता है, तो डाइल्यूट यूरिन का मतलब होता है पानी का ज्यादा होना, और जब डाइल्यूट फॉर्म में यूरिन आएगा तो पोलीयूरिया कहेंगे उसको। समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये डायबिटीज इंसिपिटस है। डाइल्यूट यूरिन का रीजन हो गया पानी का उसके अंदर ज्यादा होना, और डाइल्यूट का मतलब होगा सोल्यूट के मुकाबले में सोलवेंट ज्यादा है, पानी ज्यादा है। पानी ज्यादा इसलिए हुआ क्योंकि एडीएच हार्मोन वाटर को रीएब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, क्योंकि है ही नहीं। जो है ही नहीं वो क्या रीएब्जॉर्ब करेगा? अरे जो पढ़ ही नहीं रहा है वो कैसे NORCET पार करेगा? सिंपल सा कंसेप्ट है। तो NORCET पार करने के लिए रोज एक घंटा डेढ़ घंटा खुद को जलाना पड़ता है दोस्त, खुद को। अरे लगा दे आग पानी में जवानी उसे कहते हैं, और जो सीन ले सिलेक्शन कहानी उसे कहते हैं। सिलेक्शन होता नहीं है, सिलेक्शन को छीनना पड़ता है अपने जुनून, अपने हौसले और 16 डिग्री पर भी पसीना बहाने से। ऐसे नहीं होते सिलेक्शन, ऐसे सिलेक्शन नहीं होते। तो सिलेक्शन उसी का होगा जो शिद्दत के साथ में, जुनून और हौसले के साथ में लगातार सेशन अटेंड करेगा, हर एक टॉपिक को क्लियर करेगा। क्योंकि मेहनत एक दिन की नहीं होती है, लेकिन उस हर दिन की मेहनत से वो एक दिन आता है जिस दिन माता-पिता के चेहरे पे हंसी का कारण हम बनते हैं और उस दिन कॉलर हमारी ऊपर हो जाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। Which are symptom of hypoglycaemia? कौन सा हाइपोग्लाइसीमिया का सिम्टम है? जो आप लिखिएगा, हाइपोग्लाइसीमिया का कौन सा सिम्टम है? पहला लिखा हुआ है इरिटेबिलिटी, दूसरा है ड्राउजीनेस, तीसरा है एब्डोमिनल पेन और चौथा है नोजिया एंड वॉमिटिंग। हाइपोग्लाइसीमिया का सिम्टम जो आप लिख दीजिएगा सभी लोग। जब हम टाइप 1 डायबिटीज का इलाज करेंगे तो उसका मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन, इलाज में इंसुलिन काम में लेंगे और इंसुलिन का मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है hypoglycaemia. Hypoglycaemia is the most common complication of insulin and it is the most common cause of death और इन पर्सन विद डायबिटीज। डायबिटीज वाले में मृत्यु का कारण भी हाइपोग्लाइसीमिया है। अब आपको बताना है सिम्टम। तो जो हाइपोग्लाइसीमिया का मरीज होता है वो इरिटेबल नहीं रहता है, वो इरिटेबल नहीं होता है, वो एब्डोमिनल पेन या नोजिया वॉमिटिंग नहीं करेगा, वो ड्राउजी हो जाएगा, पसीने छूट जाएंगे, स्वेटिंग होगा, हाथ पांव ठंडे पड़ जाएंगे और उसका हार्ट रेट तेज हो जाएगा। क्या हार्ट रेट तेज? Tachycardia, palpitation, tachycardia, palpitation, drowsiness, lethargy, cool and clammy skin, sweating, profuse sweating, ये सब इंडिकेट करते हैं कि मरीज हाइपोग्लाइसीमिया में चला गया है। जब हाइपोग्लाइसीमिया में चला गया है, कैसे पता किया? हमने ब्लड ग्लूकोज का लेवल चेक किया और जब हमें लगा कि मरीज हाइपोग्लाइसीमिया में चला गया है और मरीज अगर ओरली ले सकता है तो पहले तो हम उसको ट्रीट करते हैं ओरली और उसको जूस पिलाते हैं। क्या पिलाते हैं? जूस ये पिलाते हैं, टॉफी खिलाते हैं, मीठा देते हैं खाने को, अगर वो ओरली ले सकता है तो। अगर मरीज ओरली नहीं ले सकता है तो फिर हम इसका इलाज क्या करते हैं? हाइपोग्लाइसीमिया का इलाज करते हैं। इफ नॉट, अगर नहीं ले सकता ओरली तो हम क्या इलाज करते हैं? आईवी देते हैं और क्या देते हैं? डेक्सट्रोज देते हैं। क्या देते हैं? आईवी डेक्सट्रोज देते हैं। 25% दे सकते हो, 50% दे सकते हो। क्या 25% दे सकते हो, 50% दे सकते हो। इंट्रावीनस डेक्सट्रोज देना होता है। यह हाइपोग्लाइसीमिया का इलाज है। Hypoglycaemia is the most common cause of death and is the most common complication of type 1 diabetes mellitus. समझ गए मेरी बात को? Type 1 diabetes most common diabetes, severe insulin deficiency diabetic, बच्चों में होने वाली डायबिटीज, इंसुलिन के प्रोडक्शन जीरो, बीटा सेल है ही नहीं पैनक्रियाज में, और इसकी वजह से मरीज में सिम्टम आते हैं डायबिटीज के, पतला हो जाता है मरीज, और पॉलीयूरिया, पॉलीडिप्सिया, पॉलीफेजिया, और वजन का लॉस हो जाता है और मरीज कीटो एसिडोसिस में आता है। इलाज इंसुलिन है, आईवी दे इंसुलिन इमरजेंसी में, बारी इंसुलिन को देने का रूट सबक्यूटेनियस होता है और लाइन ऑफ ट्रीटमेंट इंसुलिन है, जिसका मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन हाइपोग्लाइसीमिया है। हर बार इंसुलिन देने से पहले शुगर को चेक करते हैं। तो ये एक शानदार, जानदार और जबरदस्त सेशन देते हैं, इसको यहीं पे विराम। हम फिर मिलेंगे एक नए सेशन के साथ में और लेके आएंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसको करेंगे डिटेल के साथ में बात। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज, किसी ने बड़ा खूब कहा है कि ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हमने एक संकल्प किया है अपने आप से, और अपने आप से किया हुआ वादा कभी मत तोड़ना। जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, हार को लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता। और सौगंध महादेव की, हम पैदा हुए हैं जीतने के लिए, और संकल्प सिर्फ एक है, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो मिलते हैं दोबारा कल ठीक शाम को 4:30 बजे नए सेशन के साथ में, करेंगे एक और धमाका। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।